नमस्कार साथियों, आज हम तर्कशास्त्र के एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक अनौपचारिक तर्क दोष पर चर्चा करेंगे, जो कि कई कंपटीशन की परीक्षाओं में, नेट एग्जाम में आता है। सबसे पहले हम बात करें कि तर्क दोष क्या है। तर्क दोष जो है वो कोई भ्रांत विचार होता है या कोई असत्य विचार होता है, और उस असत्य विचार को सत्य विचार के रूप में किसी के सामने व्याख्या करना और उस पर बल देना तर्क दोष है। सार रूप में हम कह सकते हैं कि तर्क दोष है जो एक प्रकार की अनुचित युक्ति होती है, वो दिखती सही है लेकिन उनमें कोई दोष अवश्य होता है, वो निष्कर्ष निकालने में कोई भूल कर देती है। बहुत सी ऐसी युक्तियाँ होती हैं जो स्पष्ट रूप से हमें दिख पड़ती हैं कि हाँ ये गलत कह रहा है। वो किसी बच्चे को भी समझ में आ जाता है कि इस व्यक्ति ने जो तर्क किया है उसमें दोष है, यह सही नहीं है, तो वो किसी को धोखा देने में सफल हो नहीं पाती। किंतु कुछ ऐसी युक्तियाँ भी होती हैं जो अनुचित होने के बावजूद भी बाह्य रूप से इतनी शानदार और सटीक दिखाई पड़ती है कि एक बार तो सभी व्यक्ति उसे सही मान लेते हैं और ऐसी आकर्षक प्रकार से वो व्यक्ति को मोहित करती है कि लोग उसके रौ में बह जाते हैं। जैसे एक उदाहरण हम देखें अभी यहाँ पे, जैसे एक युक्ति है ये, सभी द्विज वेद पाठी हैं, सभी कबूतर द्विज हैं, अतः सभी कबूतर वेद पाठी हैं। यह एक तर्कदोष युक्ति का रूप है जो ऊपर से बड़ी ही सही और सुलझी हुई दिखाई पड़ती है, परंतु यदि हम इसका परीक्षण करें तो इसमें दोष दिखलाई पड़ेगा आपको। जैसे हमने जो फॉर्मल तर्क दोषों की जो श्रृंखला थी उसमें देखा था कि यह एक चतुष्पदी दोष है, यानी कि इसमें तीन पद होने चाहिए, किंतु इस युक्ति में चार पद हो गए, इस कारण यह युक्ति दोषयुक्त हो गई।
अब हम बात करें कि तर्क दोषों के प्रकारों की, कि तर्क दोष कितने प्रकार के होते हैं। तो बहुत ही मोटा मोटी तौर पर या मुख्य रूप से तर्क दोषों के दो बड़े प्रकार हैं। पहला है अनौपचारिक तर्क दोष, जिसे इंग्लिश में अनफॉर्मल फैलेसीज कहते हैं, और दूसरा जो प्रकार है वो है औपचारिक तर्क दोष, यानी कि फॉर्मल फैलेसीज। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले अनौपचारिक तर्क दोष पर, अनफॉर्मल फैलेसीज पर। तो अनफॉर्मल जो तर्क दोष होते हैं, उसमें तर्क दोष की जो मूल प्रवृत्ति रहती है, वो किसी विषय वस्तु के प्रति या तो हम कोई भूल कर देते हैं, यानी कि हम विषय वस्तु को समझने में या उसको समझाने में हम कोई भूल कर देते हैं, या फिर जो युक्ति में जो भाषा प्रयुक्त की जाती है या उसमें जो शब्द होते हैं उसके अनेक अर्थ होते हैं। होता भी है, बहुत से ऐसे शब्द हैं जिनके स्थान विशेष पे अलग-अलग अर्थ होते हैं। तो इस युक्ति में जब हम किसी भाषा या शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उसके अनेक अर्थ जो हैं वो उस युक्ति में होते हैं, और उस अनेक अर्थों के कारण एक भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और युक्ति अपना उचित कार्य कर नहीं पाती। अब अनौपचारिक तर्क दोष हैं, उसके भी मूल रूप से दो प्रकार हैं। एक है संदिग्धार्थ तर्क दोष और दूसरा है प्रासंगिकत्व तर्क दोष। सबसे पहले हम संदिग्धार्थक तर्क दोष पर चर्चा करेंगे। तो संदिग्ध अर्थ, यानी कि अर्थ ही जब संदिग्ध हो किसी युक्ति में, किसका अर्थ, उसमें जो शब्द प्रयोग किए गए हैं, उसमें जो भाषा प्रयुक्त की गई है, उसमें अर्थ जो है वो संदिग्ध अगर हो जाए तो युक्तियों में जो उस संदिग्धता के कारण जो दोष उत्पन्न होता है वो संदिग्धार्थक तर्क दोष कहलाता है। तो स्पष्ट है कि किसी भी युक्ति में जो शब्दों का प्रयोग होता है उसमें उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं और इसीलिए इसे अस्पष्ट दोष भी कहा जाता है। इन युक्तियों की जो मूल संरचना है उसमें कुछ ऐसे वाक्य या भाषा का प्रयोग किया जाता है जिनके अर्थ या तो स्पष्ट नहीं होते या अनेकार्थी होते हैं।
जिसे कोई भी किसी भी रूप में समझ ले, ऐसे शब्दों का प्रयोग, ऐसी भाषा का प्रयोग उसमें किया जाता है जिससे युक्ति दोषयुक्त हो जाती है। क्योंकि जो कहा जा रहा है वो अर्थ न होकर लोग अपने अपने ढंग से किसी युक्ति को समझने का प्रयास करेंगे तो फिर वो युक्ति शुद्ध नहीं कही जा सकती, वो युक्ति शुद्ध नहीं, वो दोषयुक्त हो जाती है। अब हम संदिग्धार्थक तर्क दोषों के जो प्रकार हैं उस पर अब चर्चा करेंगे। तो संदिग्धार्थ जो तर्क दोष हैं उसके पाँच प्रकार बतलाए गए हैं। सबसे पहला है अनेकार्थकता दोष, यानी कि अनेक अर्थों का दोष, जो कि मूल स्वभाव है संदिग्धार्थक दोष का। तो यह दोष जो है किसी एक शब्द के अनेक अर्थों से उत्पन्न होता है, यानी कि जो युक्ति में जो शब्दों का प्रयोग किया जाता है उस शब्दों के अनेक अर्थ होते हैं, इससे यह दोष जो है वो उत्पन्न होता है। क्योंकि हम ये जानते हैं कि अधिकांश जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उनके कोई एक अर्थ तो होते नहीं हैं, उनके अलग-अलग कई प्रकार के अर्थ होते हैं, जिस कारण से युक्ति में उसके अलग-अलग अर्थों का अगर प्रयोग कर लिया जाए तो युक्ति दोषयुक्त हो जाती है। और उसमें भी मूल रूप से ये ये होता है कि जब हम किसी एक युक्ति में एक शब्द के एक ही संदर्भ में अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग अर्थ ग्रहण करें और या अलग-अलग अर्थों में उसे प्रयोग करें तो उससे उस अर्थों में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। और जब हम एक ही युक्ति में एक ही शब्द के एक ही संदर्भ में भिन्न-भिन्न अर्थों का प्रयोग करते हैं तो अनेकार्थकता दोष जो है वो उत्पन्न हो जाता है। जैसे हम एक उदाहरण लें कि सभी द्विज वेद पाठी हैं, सभी कबूतर द्विज हैं, अतः सभी कबूतर वेद पाठी हैं। तो ये संभव ही नहीं है कि कबूतर जो है वो वेद पाठ करने के लिए जाएँ या वेद पाठ करते हों। तो इस युक्ति में क्या हो गया? इस युक्ति में जो द्विज शब्द है उसमें गड़बड़ है। देखने को तो यूँ लगता है युक्ति बड़ी सपाट, सटीक और सुलझी हुई है, किंतु ये जो द्विज के जो शब्द हैं उनके दो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग अर्थ ग्रहण कर लिए गए हैं। जो प्रथम जो द्विज है वहाँ पे द्विज का अर्थ है ब्राह्मण, और जो दूसरे स्थान पे द्विज है वहाँ पे द्विज का अर्थ है कबूतर। तो यदि एक युक्ति में एक ही शब्द के एक ही संदर्भ में यदि दो अलग-अलग अर्थ ले लिए जाएँ तो युक्ति सदोष हो जाती है, उसमें तर्क दोष उत्पन्न हो जाता है। तो इसलिए ये युक्ति अनेकार्थक दोष से युक्त है।
अब है वाक्य छल दोष। वाक्य छल दोष जो होता है वो किसी भी युक्ति में जो भाषा का प्रयोग होता है उसमें व्याकरण संबंधी संकट या व्याकरण संबंधी रचना जो होती है उसके कारण होता है। तो अगर वाक्य की जो व्याकरण है उसकी संरचना में कोई गड़बड़ है तो उस युक्ति में तर्क दोष उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि व्याकरण के कारण उस युक्ति में जो शब्द है या जो भाषा है उसका अर्थ स्पष्ट नहीं हो पाता, लोग अपने अपने ढंग से ले सकते हैं। तो अर्थ की इस अस्पष्टता के कारण स्पष्ट है कि निष्कर्ष भी गलत निकल जाते हैं, क्योंकि अगर हम जो कह रहे हैं वो अपने अर्थों में ले रहे हैं और सामने वाला अगर उसको अलग अर्थ में समझे तो उससे ये दोष उत्पन्न हो जाता है। इसका यदि हम एक उदाहरण देखें तो कोई कहे कि क्या तुम आले में रुमाल बिछा के सो सकते हो, तो ये संभव ही नहीं है, क्योंकि आला इतना छोटा होता है कि आप आले में रुमाल बिछा के नहीं सो सकते। तो कोई शर्त लगाता है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ, तो आप कहो वहाँ करके दिखाओ। तो यदि वो व्यक्ति आले में रुमाल बिछाए और पलंग पे जाके सो जाए तो शर्त तो पूरी हुई कि आले में रुमाल बिछाना है और पलंग पे जाने जाके सोना है, तो वो ऐसा करता है। किंतु यहाँ पे वाक्य छल का इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि वहाँ पे जो व्यक्ति है वो इसको सोने को अलग अर्थ में और तौलिए को बिछाने को अलग अर्थ में बतला रहा है। यानी कि प्रश्नकर्ता जो रुमाल को बिछाना है उसे एक खाली क्रिया मात्र मान रहा है, और जो सोने से पहले उसको करनी होती है कि मैं आले में रुमाल बिछाऊंगा और सो जाऊंगा, तो आले में जो रुमाल बिछाना वो केवल मात्र एक क्रिया है, और जो सोने से उस पहले उसे करनी थी और वो कर देता है। तो इस अर्थ में इस वाक्य में ये वाक्य छल दोष उत्पन्न हो जाता है। फिर है स्वराघात दोष। वाक्य के अंदर भिन्न भिन्न शब्दों का प्रयोग होता है, अलग अलग पद होते हैं, और यदि हम कहें कोई वाक्य किन्हीं और अर्थों में और कोई व्यक्ति उसको किसी और अर्थों में ले पदों के बल के आधार पर, यानी हम जब कहें तो उसका अर्थ कुछ और हो, क्योंकि हमने पदों का कुछ और बल दिया था, और वो अगर किन्हीं पदों पर बल देकर उसका अर्थ अलग कर ले तो यह स्वराघात दोष, यानी कि स्वर का आघात जो है शब्दों में स्वर का जो आघात है उससे जो दोष उत्पन्न होता है वह स्वराघात दोष कहलाता है। इसका बड़ा ही साधारण सा उदाहरण है, जैसे एक सिंपल सा वाक्य है, रोको मत जाने दो। तो अब इस वाक्य में अगर हम अलग अलग पदों पर अलग अलग बल दें तो इसके अर्थ बदलते हैं। ये बहुत साधारण सा उदाहरण है जो हम आम जीवन में भी लेते हैं। जैसे मान लीजिए कोई कहे रोको मत जाने दो, तो यहाँ पे इस वाक्य का अर्थ होता है कि रोका जाए किसी को, कोई व्यक्ति जा रहा है उसे रोक लीजिए आप, उसे जाने मत दीजिए। तो जब हम रोको पर जोर देते हैं और फिर मत जाने दो को अलग से लेते हैं तो स्पष्ट है कि यहाँ पे व्यक्ति को रोकने की बात कही जा रही है। अब आगे हम देखें कि वाक्य यही है, शब्द भी यही है, लेकिन अगर बल बदल दिया जाए तो उसका अर्थ क्या हो जाए। रोको मत जाने दो, तो यहाँ पे रोकने का मना कर दिया गया है। हमने रोको मत पे अगर बल दे दिया तो अब उस वाक्य का अर्थ एकदम विपरीत हो जाता है। पिछले वाक्य में ये था कि रोको मत जाने दो, और यहाँ पे है रोको मत जाने दो। तो स्पष्ट है कि इस स्वराघात से भी वाक्य में, युक्तियों में दोष उत्पन्न हो जाते हैं। अगला है संहति दोष। संहति दोष तब होता है जब एक छोटे समूह के बारे में कही गई बात को संपूर्ण समूह के बारे में सत्य मान लिया जाए। यानी कि जब अंश की बात को अंशी पर लागू कर दिया जाए, यानी कि एक छोटे से हिस्से की बात को संपूर्ण क्षेत्र पर लागू कर दिया जाए तो संहति दोष कहलाता है। जैसे कोई कहे कि मैंने सात विवाह ऐसे देखे हैं जो जयपुर की लड़कियों से हुए थे लोगों के, और उन लोगों का तलाक हो गया, तो भाई जयपुर के लड़कियों से शादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि उसकी शादी कभी सफल नहीं होती। यानी कि कुछ उदाहरणों पे, कुछ उदाहरणों के आधार पर हम सभी पर किसी बात को लागू कर दें तो यह संहति दोष कहलाता है। अगला है विग्रह दोष। विग्रह दोष जो होता है वो संहति दोष का विपरीत है, एकदम उल्टा है। यह दोष तब होता है जब समूह के बारे में जो बात सत्य होती है उसको आप अंश पर भी लागू कर दें, यानी अब अंश से अंशी पर नहीं आकर अंशी से आप अंश पर आते हैं तो विग्रह दोष होता है। संहति दोष में अंश से अंशी पर गए, छोटे से पूरे पे गए, हिस्से से संपूर्ण पे गए, और विग्रह दोष में हम समूह से किसी एक सदस्य पर या एक अंश पर, यानी अंशी से अंश पर आते हैं। इसका हम यदि उदाहरण लें तो यह है कि जैसे मनुष्य के हाथ से जोरदार मुक्का मारा जा सकता है तो उसकी अंगुली से भी जोरदार मुक्का मारा जा सकता है, क्योंकि वह हाथ का ही एक अंश है। स्पष्ट है कि यह एक तर्क दोष है, यह सही नहीं है, क्योंकि संपूर्ण की बात को किसी एक अंश पर लागू नहीं किया जा सकता।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम इतनी बात करेंगे। नमस्कार।